तो दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल में। बात करेंगे इस वीडियो में शिक्षा विभाग से जुड़े अपडेट्स की जानकारी। तो सबसे पहले बात करेंगे नई तबादला नीति को लेकर। शिक्षा मंत्री डॉक्टर BD kalla का बयान। तो नई तबादला नीति आने वाली है और नई तबादला नीति में क्या क्या अपेक्षाएँ रहेगी हमारे शिक्षक साथियों की, उसके संबंध में शिक्षा मंत्री कल्ला का बयान आया है सामने कि नई तबादला नीति में कई शिक्षक वर्ग को राहत दी जाएगी, साथ ही नई तबादला नीति के माध्यम से ही तबादले किए जाएंगे। प्रदेश कांग्रेस कमेटी में बुधवार से मंत्रियों की जनसुनवाई की शुरुआत हुई थी। इसमें पहले दिन शिक्षा मंत्री डॉक्टर BD kalla और श्रम मंत्री सुखराम विश्नोई ने शिकायतें और प्रार्थना पत्रों पर सुनवाई की, जिसमें सबसे ज़्यादा मामले आए तो वो शिक्षा विभाग से आए और शिक्षा विभाग में तबादलों को लेकर आए। महिला टीचर्स के परिजनों की सबसे ज़्यादा यही शिकायत रही है कि शिक्षिका का तबादला जिला मुख्यालय से 100 से लेकर 150 किलोमीटर दूर कर दिया गया है और सही हकीकत देखें तो इससे भी ज़्यादा दूर दूर स्थानों पर महिला शिक्षक लगी हुई है, जबकि यहाँ से उन्हें हटाया गया है। उस स्कूल में, यहाँ आसपास स्कूल में कई पद खाली भी है। ऐसे में डॉक्टर शिक्षा मंत्री BD kalla ने ऐसे तबादलों की जिम्मेदारी लेने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि मेरे आने के बाद तबादलों पर रोक है, फिलहाल पहले क्या हुआ मैं नहीं कह सकता। अब नई तबादला नीति बनाकर शिक्षकों को रिलीफ देने का काम हम करेंगे। तो नई तबादला नीति की उन्होंने बात की है। और साथ ही मंत्री जन सुनवाई के बाद शिक्षा मंत्री BD kalla ने कहा कि मेरे आने के बाद 30 नवंबर से तबादलों पर फिलहाल रोक है। तो ऐसे में नई तबादला नीति बनाई जाएगी और इसमें विभिन्न महिला टीचर्स है, कोई दिव्यांग है, कोई विशेष रोग से ग्रसित है, इन सभी का ध्यान रखा जाएगा। तो इसके अनुसार नई तबादला नीति बनेगी और उसके अनुसार ही तबादले किए जाएंगे। ये कहना है डॉक्टर शिक्षा मंत्री BD kalla का। तो नई तबादला नीति के माध्यम से 3rd grade शिक्षकों के तबादले होंगे और जल्द ही होंगे और कह सकते हैं जनवरी से इसकी शुरुआत हो सकती है। इसके साथ ही बात करें तो संविदा कर्मियों को लेकर खबर है कि संविदा कर्मियों के लिए अलग से बनेंगे सेवा नियम, अस्सी हज़ार से अधिक कर्मियों को मिलेगा फायदा। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने संविदा कर्मियों के लिए अलग से सेवा नियम बनाने का फैसला ले लिया है, जिसमें करीब अस्सी हज़ार से अधिक संविदा कर्मियों को इसमें फायदा मिलेगा। इसके लिए जो राज्य मंत्रिमंडल ने केंद्र सरकार की विभिन्न योजना, परियोजना व कार्यक्रमों के क्रियान्वयन के उद्देश्य से एक निश्चित अवधि के लिए रखे जाने वाले कार्मिकों की सुविधा के लिए एक Rajasthan contractual appointment civil post rule 2021 बनाए जाने का अनुमोदन कर दिया है। बुधवार को सीएमआर में हुई बैठक में इस महत्वपूर्ण निर्णय में जो है कार्मिकों को संविदा पर नियुक्त करने के नियम बनाने का मार्ग भी प्रशस्त हुआ है। इसके साथ ही बात करें तो जिस पर एक कदम आगे बढ़ने का निर्णय लिया गया है संविदाओं को लेकर, साथ ही कई महत्वपूर्ण निर्णय भी लिए गए हैं। तो संविदा कर्मचारियों के लिए कह सकते हैं अच्छी खबर रहेगी कि अब संविदा कर्मियों के लिए अलग से नियम, सेवा नियम बनेंगे तो उनको काफ़ी कुछ फ़ायदा होगा, उनकी सैलरी बढ़ेगी या उनको नियमित करने का मार्ग भी प्रशस्त होगा। साथ ही बात करें तो सरकारी विभागों की, तो सरकारी विभाग में एक ही परीक्षा से होगी विभिन्न प्रकार की भर्तियां। नए साल से सम्मान पात्रता परीक्षा की व्यवस्था लागू करने की है तैयारी। यानी सब सरकारी विभाग जितने भी होते हैं उनमें नव युवकों की जो भर्ती होती है, बेरोजगार युवकों की, वो सरकारी विभाग में अब एक परीक्षा के माध्यम से की जाएगी। जल्दी इसको लागू किया जाएगा। नए साल से राज्य सरकार नए साल से भर्ती पैटर्न में बदलाव करके सरकारी विभागों में एक ही परीक्षा से भर्ती कराने की व्यवस्था को लागू करने की तैयारी कर रही है। इसके बाद विभागों को कार्मिकों की भर्ती के लिए अलग अलग अपनी भर्ती परीक्षा करवाने की जरूरत व आवश्यकता नहीं रहेगी। इसे समान पात्रता भर्ती परीक्षा का नाम दिया जा रहा है। प्राप्त जानकारी के अनुसार करीब दो दर्जन विभागों की भर्तियाँ जो है जो है <clears throat> अटकी हुई है, कोर्ट में जाती है और अलग अलग विभाग द्वारा आयोजित की जाती, काफ़ी समय भी बर्बाद होता है। ऐसे में सरकारी विभागों में अब एक ही भर्ती परीक्षा करवाई जाएगी सभी की साथ में। तकनीकी पदों पर भर्ती के लिए अलग अलग परीक्षा के बजाय एक ही टेस्ट भी देना होगा। प्रस्ताव के आधार पर दो दर्जन से ज़्यादा विभागों की भर्तियों की परीक्षा एक साथ एक ही होगी। अब समान पात्रता परीक्षा का आयोजन आरएसएसबी की ओर से किया जा सकता है। परीक्षा एक चरणीय बहुविकल्पी प्रश्न पत्र पर आधारित होगी। हालांकि यह व्यवस्था कैबिनेट से अनुमति मिलने के बाद ही लागू हो पाएगी। तो ये तमाम तरह के आज के अपडेट थे एजुकेशन रिलेटेड। Thank you. आगे भी आपको एजुकेशन अपडेट्स मिलते रहेंगे।